नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, ये देख रहे हैं बोगनविलिया का पौधा है और उस पर ढेर सारे फूल लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छी में फ्लावरिंग हो रही है इसकी। तो garden में ऐसे ही फ्लावरिंग होती रहे, इसके लिए ज़रूरी है मानसून सीज़न आने वाला है और मानसून सीज़न आने से पहले कुछ ज़रूरी गार्डन वर्क जो कि मैं आपको बताऊंगा आज। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा, बहुत ही ज़रूरी काम है। अगर आपने नहीं किया है तो आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है मानसून सीज़न में। तो दोस्तों, कोई भी पार्ट स्किप ना करें वीडियो का, आखिर तक बने रहें। और अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जो पहला वर्क है कि जो भी हमारे गमले की मिट्टी है जिसको हमने यूज कर लिया है, उसमें पौधे नहीं लगे हैं, तो उन्हें हमें क्या करना है, धूप में एक से दो दिन तक उसे धूप में डाल देना है। मिट्टी में जो भी बीमारियां हैं, फंगस हैं, वो सूरज की रोशनी से स्टेरलाइज होकर वो फंगस मुक्त हो जाएगी मिट्टी। और सुखाकर उसे हमें दो दिन तक थोड़ा ऊपर नीचे पलटते हुए अच्छे से स्टेरलाइज कर लेना है। क्या होता है दोस्तों, जो पुराने पौधे लगे होते हैं उसमें नीमोटाइड या जो अन्य फंगस भी होती हैं चींटियों की वजह से, तो वो चीज़ें धूप में डाल देने से ख़त्म हो जाती है। तो अच्छे से हमें धूप में सुखा लेना है और सुखाने के बाद फिर हम इसे स्टोर करके रख लेंगे। क्या होता है, जब हम सर्दियों में सॉरी मानसून में जब हम मिट्टी you, use करते हैं गमलों के लिए, पॉटिंग मिक्स बनाने के लिए, तो उसमें जो हम आ, मिलाते हैं पोषक तत्व, वो मिल नहीं पाता है मिट्टी गीली होने की वजह से। इसलिए सुखा के हमें रख लेना है और फिर उसको हमें मानसून सीजन में यूज करना है। तो ये पहला काम था दोस्तों। अब नेक्स्ट वर्क जो है ये है दोस्तों, अब जैसे ही मानसून आपके यहाँ दस्तक दे दे, ये मानसून से पहले का नहीं है, मानसून जैसे ही आपके यहाँ दस्तक देती है, आपको अपने सभी गमलों को चेक कर लेना है कि आपके किस गमले में कौन सा पौधा काफ़ी टाइम से लगा है, पौधे की ग्रोथ रुक गई है, उसमें रूट बाउंड हो गया है, तो आपको सभी गमलों को चेक करके रखना है। और जैसे ही आपके यहाँ पहली मानसून की बारिश आए तो आप गमलों को रिपॉट कर सकते हैं। अगर पौधा काफ़ी टाइम से एक ही गमले में लगा है तो आप उसे निकाल के बड़े गमले में शिफ्ट कर सकते हैं, या फिर उसकी रूट प्रूनिंग करके आप उसी गमले में दोबारा से लगा सकते हैं। बस उसमें आपको क्या करना होगा, आपकी जो मिट्टी लगी हुई है उसे आपको चेंज कर लेना है, क्योंकि जो पोषक तत्व होते हैं वो लगभग ख़त्म हो चुके होते हैं, काफ़ी पुराना पौधा होता है तो तो आपको गमलों को पहले से ही चेक करके रखना है। और एक समस्या और होती है दोस्तों कि काफ़ी पुराना पौधा हो जाता है तो रूट जो है यहाँ नीचे ड्रेनेज होल से बाहर निकलने लगते हैं, तो आपको ये भी चेक कर लेना, अगर ऐसी समस्या है तो उसको भी आपको पॉट में से पौधा निकाल के रूट की हल्की प्रूनिंग कर लेनी है और वापस से आप हल्की प्रूनिंग करने के बाद उसी गमले में पौधे को लगा सकते हैं। पूरे मानसून और अगले विंटर सीजन तक आपका पौधा काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा और बहुत अच्छे से उसमें फ्लावरिंग मिलती रहेगी आपको। तो ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, इसको ज़रूर देख लीजिएगा और कर लीजिएगा।
फिर आ जाते हैं दोस्तों अपने अगले वर्क पर। तो दोस्तों अगला काम जो है वो है सीडलिंग्स तैयार करना। मानसून सीजन के लिए जो भी वेजिटेबल्स या फ्लावर्स आप लगाना चाहते हैं उनकी सीडलिंग्स मानसून आने के कुछ दिन पहले से ही अगर तैयार कर लेते हैं तो आपको जो उसमें फ्रूटिंग है या फ्लावरिंग लेने में टाइम नहीं लगेगा। यानी कि आप अगर पौधे तैयार करते हैं और मानसून आने से पहले उन्हें ट्रांसप्लांट कर देते हैं तो आपके पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी दिखेगी और आप ज़्यादा जल्दी फल फूल आपको मिलने लगेंगे। तो जो भी सब्जियां या फूल आप लगाने की प्लानिंग कर रहे हैं उनकी सीडलिंग्स अभी से स्टार्ट कर दी जाए, तो जब तक मानसून अब हमारे यहाँ दस्तक देगी पौधे जो है थोड़े बड़े हो जाएंगे और एक्स्ट्रा वाटरिंग की वजह से पौधे मरेंगे भी नहीं, काफ़ी अच्छे से आपके पौधे की ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी तब तक। नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है कि मानसून सीजन आने में काफ़ी जो है तेज़ हवाएं आती हैं बारिश के साथ, तो पौधे उसे जो है एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, तो हमारे पौधे जो टेरेस पे लग रहे हैं हल्के होते हैं तो वो गिर जाते हैं, टूट जाते हैं। तो उन्हें इस प्रकार से बम्बू स्टिक्स दें। आप अगर बांस बांस मिल जाए आपको तो बांस से, या फिर इस प्रकार से उनके बम्बू स्टिक्स बनवा के इन्हें इस पर होल्ड कर सकते हैं, इन्हें बांध दीजिए ताकि जब तेज़ हवाएं चलें तो पौधों को कोई नुकसान ना हो। और ये काम आपको मानसून आने से पहले ही करना है, क्योंकि अगर जैसे ये देखिए ये अमरूद का पौधा है मेरा, तो ये काफ़ी मैच्योर्ड है और इस पर कितनी भी तेज़ हवाएं चल लें इस पौधे को कोई नुकसान नहीं होगा। मैंने आपको पिछली बारिश जो तेज़ हवा चली थी उसमें दिखाया था, ये ग्रो बैग गिर गया था पर पौधे को कोई भी नुकसान नहीं हुआ। पर ये देखिए ये जो मेरा अनार का पौधा है, हालांकि इसमें ढेर सारे अनार लग रहे हैं, मैं आपको दिखाऊँ अगर दिख रहा है तो। तो इसे सपोर्ट देना बहुत ही आवश्यक है। तो जो भी पौधे आपके कमज़ोर दिख रहे हों आपको, उन्हें आप सपोर्ट मानसून आने से पहले ज़रूर दे दीजिए ताकि तेज़ हवाओं से आपके पौधों को कोई नुकसान ना हो। तो दोस्तों जो नेक्स्ट वर्क है वो है पिंचिंग का, प्रूनिंग का। मानसून सीजन आने से पहले हमें पौधों को सेलेक्ट कर लेना है कि किन किन पौधों में हमें हार्ड प्रूनिंग की, सेमी हार्ड प्रूनिंग की या प्रूनिंग की, पिंचिंग की आवश्यकता है। जैसे ये देखिए ये विंका प्लांट है, इसमें हमें पिंचिंग करनी है। मैंने इसमें पिंचिंग कर रखी है और आप देख सकते हैं इसकी ब्रांचेस नई नई निकल के आ रही हैं और सब में से फ्लावर्स प्रोड्यूस हो रहा है। तो इसके अलावा आप देखिए, मैं दिखाऊं आपको कि ये देखिए ये पौधा है। तो आपको जो पौधे, जिस पौधे में आपको उसको शेप को बूसी बनाना है, जैसे इस पौधे को देखिए, ये है बोगनविलिया का पौधा, इसमें हमने हार्ड प्रूनिंग कर दी। तो हार्ड प्रूनिंग से क्या होता है कि इसमें नई ग्रोथ निकल के आती है और जितनी नई ग्रोथ आएगी उतनी ही ज़्यादा फ्लावर्स इसमें खिल के खिल के देगा ये पौधा। जैसे ये पौधा है मेरा, ये देखिए ये गुच्छों में फूल आते हैं इसमें बोगनविलिया के, और ये जो है ये पूरे पौधे में पूरा पौधा फूलों से इससे भरा रहता है। तो आपको मानसून सीजन जैसे ही पहली बारिश आपके यहाँ होती है, आप उन सभी पौधों में जिसमें आप फ्लावर के हों या फिर वेजिटेबल्स के हों, फ्रूट वेज फ्रूट के हों, सब में आप प्रूनिंग कर सकते हैं। हार्ड प्रूनिंग इस सीजन में बेस्ट होता है कि पौधे में नई ग्रोथ निकल के आती है और जितनी नई ग्रोथ आती है उतनी ही ज़्यादा फ्रूट या फ्लावर प्रोड्यूस करता है पौधा। तो आप प्रूनिंग कर सकते हैं मानसून सीजन में, ये एक बेस्ट टाइम होता है। इसके अलावा जो नेक्स्ट है दोस्तों, मैं उसी को बता दूं, प्रूनिंग करते समय जो हमारी ब्रांचेस निकल के आती हैं, जैसे ये देखिए मैं कटिंग लगाने जा रहा हूँ, गुड़हल का पौधा है, तो गुड़हल की हुई या फिर जिस भी फ्लावर्स की आप कटिंग लग, प्रून कर रहे हो, जैसे देखिए मैंने बोगनविलिया की कटिंग ग्रो की हुई है और देखिए कितने अच्छे फूल अभी तत्काल में हमें मिलने लगे हैं। तो आप कटिंग भी लगा सकते हैं, चाहे आपके कलांचों के प्लांट हो, बोगनविलिया हो, गुड़हल हो, या ये देखिए रोज हो, गुलाब हो, तो इन सभी पौधों की आप कटिंग लगा सकते हैं। विंका प्लांट हो, इसकी भी कटिंग काफ़ी ईजिली ग्रो हो जाती है, तो इन सब की आप कटिंग लगा सकते हैं और बहुत ही ईजिली मानसून सीजन में कटिंग्स ग्रो हो जाती हैं। हंड्रेड परसेंट चांस होते हैं कटिंग्स के ग्रो होने की। तो आप कटिंग लगा सकते हैं और अपने garden में फ्लावर्स की संख्या या फ्रूट्स वेजिटेबल्स जो होते हैं, फ्रूट्स जो होते हैं, उनकी संख्या को बढ़ा सकते हैं। फिर नेक्स्ट दोस्तों, इसी में आप पौधे की ग्राफ्टिंग कर सकते हैं, एक पौधे में दूसरे पौधे को जोड़ सकते हैं। चूँकि ये सक्सेस होने की रेट तो मैं नहीं कह सकता हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि थोड़ा सा ये टेक्निकल होता है, अगर इसमें आपने थोड़ी चीज़ें इधर उधर कर दी तो वो सक्सेस नहीं होता है, पर आप ट्राई कर सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं, मे बी आपको सक्सेस मिल जाए। तो दोस्तों आप ग्राफ्टिंग कर सकते हैं, एक पौधे से कई पौधे बना सकते हैं एयर लेयरिंग के थ्रू। मानसून सीजन में एयर लेयरिंग भी काफ़ी ज़्यादा सक्सेस होती है, तो मैं उसको भी कह सकता हूँ करीब 95 टू 100 परसेंट सक्सेस होती है एयर लेयरिंग मानसून सीजन में। तो जिस भी पौधे की आपको नई पौध तैयार करनी है और एयर लेयरिंग से तैयार हुए पौधों में फ्रूट्स या फ्लावर्स काफ़ी जल्दी आते हैं दोस्तों। तो आप चाहें तो अमरूद के पौधे की या फिर ये नींबू नींबू की भी अच्छी एयर लेयरिंग तैयार की जा सकती है। तो इन पौधों को अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो एयर लेयरिंग के थ्रू आप इनको बढ़ा सकते हैं। तो एयर लेयरिंग के लिए भी ये बेस्ट सीजन माना जाता है मानसून सीजन। तो मानसून सीजन में आप ये कुछ ज़रूरी काम है जिन्हें कर सकते हैं अपने garden में और garden को काफ़ी ज़्यादा हरा भरा रख सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कोई सवाल हो, कोई सुझाव हो या फिर कोई आइडिया हो जो मुझे मुझसे मिस हो गया हो तो उसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।